जय हिंद दोस्तों, काफ़ी बड़ी न्यूज़ सामने निकल के आ रही है। आप लोग काफ़ी लंबे समय से इस न्यूज़ का इंतज़ार कर रहे थे दोस्तों, तो आप लोग खुश हो जाएंगे इस वीडियो को देख के। दोस्तों वीडियो आप लोग स्किप ना करें, उससे पहले मैं एजे आप लोग के अपने चैनल dost iq में एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। जी
दोस्तों आप लोग काफ़ी दिनों से परेशान थे कि कैसे हम लोग चेक करें कि जो free laptop या free tablet जो मिलने वाला है इसमें हम लोग हमारा रजिस्ट्रेशन हुआ है कि नहीं। तो दोस्तों मैं आज आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग चेक कर सकते हैं। उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यह इन्फॉर्मेशन आपको जेन्युइन मिलने वाली है। तो इसी प्रकार हमेशा आपको इस चैनल पे लेटेस्ट जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मिलते रहती है, तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें दोस्तों अगर आपको ये अच्छी वीडियो लगे तो। उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि यह लिंक आपको चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा Telegram चैनल है, उसे डायरेक्ट ज्वाइन कर लें, या तो आप लोग क्या करें Telegram में जाके सर्च करिए वहाँ पे dost iq. दोस्तों dost iq सर्च करेंगे आपको मेरा Telegram चैनल मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग इस लिंक को पा सकते हैं। वहीं से क्या करेंगे आप लोग उस लिंक पे क्लिक करेंगे और इस वेबसाइट पे चले आएंगे और यहाँ पे आप आके चेक कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं कैसे आप लोग चेक करेंगे। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि dg Shakti का पोर्टल है, इसी पे चेक किया जाएगा, इसी पे बाकी सभी लोग का यहाँ पे रजिस्ट्रेशन हुआ है। तो जैसे हम लोग नीचे चलते हैं यहाँ पे देख सकते हैं कि स्टूडेंट कॉर्नर आपको दिखेगा। स्टूडेंट कॉर्नर में यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाला है यूनिवर्सिटी बोर्ड सोसाइटी काउंसिल। तो इस पर हम लोग जब क्लिक करेंगे, चलिए मैं क्लिक करके दिखाता हूँ कि यहाँ पे क्या मिलने वाला है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे सारी यूनिवर्सिटी काउंसिल मतलब आपको टो-, टोटल डाटा मिल जाएगा। यहाँ पे जितनी भी यूनिवर्सिटी आपका यहाँ पे दिख रही है, जैसे बात की जाए बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, बांदा यूनिवर्सिटी, यहाँ पे देख सकते हैं। तो किसी भी यूनिवर्सिटी का आप लोग यहाँ पे अच्छे से चेक कर सकते हैं। आ, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं A P J Abdul Kalam technical university भी आपको देखने को मिल जाएगी। तो हर एक यूनिवर्सिटी आपको यहाँ पे डिटेल में देखने को मिल जाएगी। तो जिस यूनिवर्सिटी से है उस पर आप लोग क्लिक करिए। चलिए जैसे मैं किसी एक यूनिवर्सिटी पे क्लिक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैं नीचे वाले पे क्लिक करता हूँ, वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी पे। जैसे इस पर क्लिक करता हूँ तो फिर आपको नीचे एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा दोस्तों, यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर। इनरोलमेंट नंबर मैं आपको बता दूं कि अगर आप सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं या थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं तो आप लोग के पास होगा। दोस्तों आप लोग चेक कर सकते हैं जो सेकेंड ईयर का मार्कशीट आपको मिला है या थर्ड ईयर का जो मार्कशीट आपके पास मिला है वहाँ पे आपको इनरोलमेंट नंबर देखने को मिलेगा। दोस्तों बात की जाए फर्स्ट ईयर वालों के लिए, तो अगर आप फर्स्ट ईयर का हैं तो आप क्या करें कि अपने कॉलेज से इनरोलमेंट नंबर पता कर सकते हैं। दोस्तों कॉलेज से या यूनिवर्सिटी से जहां से भी आप मतलब फॉर्म अप्लाई किए हैं, जिस यूनिवर्सिटी से, जिस यूनिवर्सिटी से आप बिलोंग करते हैं वहां से क्या करें आप लोग अपना इनरोलमेंट नंबर पता कर लें फर्स्ट ईयर के लिए। दोस्तों बाकी सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर को तो थर्ड ईयर वालों के पास यह होगा। और उससे पहले मैं बता दूं दोस्तों, अगर आप यहाँ पे बात की जाए एम ए कर रहे हैं या आप एमएससी कर रहे हैं या आप मतलब कि पीजी में कोई भी कर रहे हैं, तो यहाँ पे बात की जाए आप लोग क्या करें कि ग्रेजुएशन वाला ही यूज कर सकते हैं। जैसे ग्रेजुएशन वाला ही अधिकतर इन लोग में यूज होता है, तो जो आपको ग्रेजुएशन में मिला होगा इनरोलमेंट नंबर वही आप लोग इसमें भी यूज करके अपना चेक कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको एक चेक करके दिखा देता हूँ। और देख यहाँ पे नीचे आपको कैप्चर डालना होगा, तो एक चेक करके मैं दिखा देता हूँ ताकि आप लोग को संतुष्टि हो जाए। जैसे दोस्तों आप लोग के सामने दिख रहा होगा मैंने इनरोलमेंट नंबर यहाँ पे डाल दिया है। अब मैं क्या करता हूँ, कैप्चर डाल देता हूँ। कैप्चर डालने के बाद आपको सारा डिटेल यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो जैसे मैं आपको यहाँ पे अभी कैप्चर डाल के अच्छे से डिटेल दिखा देता हूँ। जैसे हम लोग सर्च पे क्लिक करते हैं फिर आपको देखिए कि आपको सामने डाटा देखने को मिलने वाला। दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे मैं सर्च किया तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा डियर अजय कुमार गुप्ता। यहाँ पे देख सकते हैं आपके संस्था ने आपको dg Shakti portal पर पहले ही नामांकित किया हुआ है। टैबलेट व स्मार्टफोन कार्यक्रम का वितरण निर्धारण होने पर आपको सूचित किया जाएगा। तो दोस्तों ऐसा कुछ आपको देखने को मिलेगा। तो ऐसे आप लोग भी चेक कर सकते हैं कि आपका रजिस्ट्रेशन हुआ है कि नहीं हुआ है। तो दोस्तों जाते जाते जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें। इसी प्रकार रियल जेन्युइन वीडियो पाने के लिए दोस्तों मैं आप लोग को हमेशा एक अच्छी इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो लाता रहता हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आप लोग को इसी प्रकार अच्छी नॉलेजेबल वीडियो मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।